हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Educational में। छत्तीस पाँच सौ नब्बे भर्ती विद्यालय आवंटन पर आपके ढेर सारे प्रश्न हैं और उन सारे ढेर सारे प्रश्न हैं, काफ़ी ज़्यादा प्रश्न हैं एग्जैक्टली। तो कुछ प्रश्नों को मैंने इसमें समावेश किया है और जो मुझे याद हैं उन सभी प्रश्नों को भी इसमें मैं समावेश करूँगा इस वीडियो में। आपके तमाम प्रश्न हैं, जैसे विद्यालय आवंटन के विस्तृत आदेश में है क्या एग्जैक्टली, मुख्य मुख्य पॉइंटों पर मैं इसमें चर्चा करूँगा। कैसे मिलेगा विद्यालय एग्जैक्टली, किन किन प्रोसेस के जरिए आपको विद्यालय मिलेगा, गुणांक या क्रमांक के आधार पर, ज्वाइन करने की तारीख तक ज्वाइन नहीं करने पर क्या होगा एग्जैक्टली, ये प्रश्न एक मित्र ने पूछा हुआ है, तो उस पर मैं जवाब देने की कोशिश करूँगा। कैसे पता चलेगा कि विद्यालय में सीट भर गई है, क्या शहर वाले विद्यालय नहीं मिलेंगे, क्या इंचार्ज भी बनाया जा सकता है हमको, वगैरह वगैरह। ढेर सारे प्रश्न हैं, तो चलिए सभी प्रश्नों के उत्तर अपने अनुभव अनुसार और अपने ज्ञान अनुसार देने की कोशिश करता हूँ। चलिए वीडियो शुरू करते हैं छोटे से प्रमोशनल ऐड के साथ। इंडिया के लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म अनअकैडमी लेकर आए आप सभी के लिए अनअकैडमी प्लस फीचर, जिसमें घर बैठे आप लाइव क्लासेस अटेंड कर सकते हैं कंफर्टेबली, अनलिमिटेड एसेस रहेगा सभी कोर्सेज पर, practice tests, batches course, mentorship guidance, exhaustive coverage रहेगा पूरे सिलेबस पर, रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशंस होंगे, लाइव टेस्ट सीरीज अरेंज कराई जाएगी और स्टडी मटेरियल आपको पीडीएफ फॉर्म मिलेगा। सभी चीज़ों की लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Unacademy comprehensive batch course on UPTET 2021 जो जैन 25 से मार्च 6 तक है, एनरोल फटाफट हो जाइए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। Final marathon series for CTET 2021 free marathon classes हैं जो जो 24 जैन से 30 जैन तक रहेगा, जिसमें टॉप एजुकेटर आपको प्रिपेयर करेंगे CTET को क्रैक करने के लिए। और अगर आप कोई पेड कोर्स या आपके कोई मित्र पेड कोर्स खरीदते हैं अनअकैडमी से, तो आप राय टी टी छोटू सा रेफरल कोड है R A I T T use करिए और आपको एक्स्ट्रा टेन परसेंट का बेनिफिट मिलेगा किसी भी आप परचेस करते हैं कोई भी पेड कोर्स। पेड कोर्स आप subscription one month, three month, six month, twelve month या ट्वेंटी फोर मंथ का भी ले सकते हैं। Let's crack it. तो चलिए आपके प्रश्नों के उत्तर देने के क्रम में आ जाते हैं। पहला प्रश्न है, विद्यालय आवंटन के विस्तृत आदेश में है क्या एग्जैक्टली? विस्तृत आदेश जो है वो विज्ञप्ति कल देर रात में जारी की गई, जिसमें एग्जैक्टली लिखा हुआ है कि छत्तीस पाँच सौ नब्बे नवनियुक्त जो अध्यापक बंधु हैं जो बी एस ए से अटैच करा गए हैं और बी आर सीज पर अपने अटेंडेंस को क्रमानुसार वो दे रहे हैं, उनके विद्यालय आवंटन के संबंध में है पहली बात। दूसरी बात, उसमें एग्जैक्टली लिखा हुआ है कि सबको वरीयता क्रम के आधार पर इस बार नया कुछ लाया गया है, पुरुषों को विद्यालय चॉइस के हिसाब से विद्यालय देना। तीसरा कि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा फोकस किया गया है कि नगरीय और शहरी क्षेत्रों के विद्यालय को अंत में रखते हुए सबसे ज़्यादा फोकस्ड होकर ग्रामीण क्षेत्र के विद्यालय आवंटित करने पर ज़्यादा फोकस किया जाएगा। चौथा कि अगर विद्यालय ग्रामीण क्षेत्र के विद्यालय की सिचुएशन पूरी फुलफिल हो जाती है तो अंत में आपके नगरीय क्षेत्र के विद्यालय ओपन किए जाएंगे और वहाँ पर उन्हीं विद्यालयों को फोकस किया जाएगा जहाँ पर आरटी माने के अनुसार छात्रों और अध्यापकों का अनुपात मैक्सिमम स्ट्रेंथ में होगा, यानी कि जहाँ पर एक ही अध्यापक की आवश्यकता होगी उस पर ज़्यादा फोकस किया जाएगा। ये कुछ छत्तीस पाँच सौ नब्बे नवनियुक्त अध्यापकों के लिए फोकस्ड विस्तृत आदेश जारी किया गया है। अब आ जाते हैं दूसरे प्रश्न पर, कैसे मिलेगा विद्यालय? गुणांक या क्रमांक के आधार पर। आपको विद्यालय आपके गुणांक के आधार पर मिलेगा। अगर आपका गुणांक है सत्तर और किसी का गुणांक है उनहत्तर तो आपको पहले वरीयता दी जाएगी, पहली बात। दूसरी बात, किन्हीं दो अभ्यर्थियों यानी अध्यापकों का दो गुणांक सेम है तो यहाँ पर वरीयता दी जाएगी जिसकी डीओबी ज़्यादा होगी। डीओबी ज़्यादा इन द सेंस कि जो बड़ा होगा। तीसरा, अगर वो दोनों भी चीज़ें मिल जाती हैं, यानी डीओबी भी और गुणांक दोनों सेम हो जाता है, तो एग्जैक्टली नाम के अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर के हिसाब से फिर वहाँ पर छोटा बड़ा नहीं देखा जाएगा कि कौन छोटा है कौन बड़ा है। मान लीजिए इनका डीओबी और इनका डीओबी दोनों लोग का सेम है और आ, आ जाती है वहाँ पर एग्जैक्टली कि वहाँ पर नाम का आधार क्या होगा, तो वहाँ पर नाम पर फोकस किया जाएगा अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर पर। ठीक है, आई होप ये आपको समझ में आ गया होगा। अब अगला जो सबसे मुझे लगा कि ये गंभीर प्रश्न है कि ज्वाइन करने की तारीख तक अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो क्या होगा। ज्वाइन करने की तारीख तक अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो फिर इसके लिए आप स्वयं उत्तरदायी होंगे। आपको कोई भी विद्यालय अनवांटेड जो आप नहीं भी चाहते हैं उठाकर दे दिया जाएगा और आपको अपनी सेवा शर्तों के अनुसार वहाँ पर कार्य करना होगा। ये शासनादेश एकदम स्पष्ट है, ठीक है ना। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट बात है, जैसे जैसे अगर आप वहाँ पर विद्यालय आवंटन की प्रक्रिया, आप मान लीजिए एक महिला हैं और आपको 25 को अपने उपस्थित होकर विद्यालय लेना है, चॉइस करनी है, चॉइस फिलिंग आपको ऑप्शन देना है, 25 को आप उपस्थित ना होकर 27 को आते हैं तो फिर आपको 27 को भी मिल जाएगा लास्ट में बचे कुचे के साथ, ऐसा होगा सिचुएशन। अब यहाँ पर मैंने प्रश्न पढ़ा तो मैं यहाँ पर एक और प्रश्न आया था कि जैसे ब्लॉक पूरे फुलफिल हो जाएं, आपके ढेर सारे प्रश्न थे, तो आ, मुझे जो मन पसंद, पहले बात तो ये प्रश्न आया था कि क्या एक ही ब्लॉक भरेंगे क्या? जी हाँ, अगर एक ब्लॉक आपने चॉइस किया अपने मनपसंद का और उस ब्लॉक में अनलेस एंड अनटिल की वैकेंट सीटें पूरी फुलफिल ना हो जाएं, तब आप उसी ब्लॉक में चले जाएंगे। जैसे मान लीजिए आपने कोई एक ब्लॉक अपनी प्रेफरेंस के अनुसार चॉइस किया और ब्लॉक को चूज़ करने के बाद वहाँ के पूरे विद्यालय खुलकर आ गए। अगर वो सारे विद्यालय कहीं पर भी सीट वैकेंट होगी तो वो आपको अपनी प्रेफरेंस के अनुसार आपको मिल जाएगा। अगर आपकी प्रेफरेंस होगी, नहीं होगी तो फिर आप दूसरा ब्लॉक चॉइस करिए, उस चॉइस्ड ब्लॉक के विद्यालय आपको एग्जैक्टली खुलकर आ जाएंगे। तो ये आपकी प्रेफरेंस के अनुसार है। ओके, अब आ जाते हैं अगले प्रश्न पर। पता चलेगा कि विद्यालय में सीट भर गई है। ब्लॉक जो आप चूज़ करेंगे वहाँ पर पार्टिकुलर विद्यालय आप चॉइस जो भी टिक करेंगे, तो अगर वहाँ पर विद्यालय, उस विद्यालय पार्टिकुलर विद्यालय में जो आप भी चाहते हैं सीटें नहीं हैं तो वो आपको दिखेगा ही नहीं, यानी कि वो उस प्रेफरेंस ऑर्डर से अपने आप हट जाएगा। जी हाँ, बिल्कुल आप सही सुन रहे हैं, वो हट जाएगा और बाकी जिनमें सीटें हैं वो आपके समक्ष आ जाएंगी। फिर उस उस हिसाब से आप अपनी वरीयता क्रम निर्धारित करेंगे।
क्या शहर वाले विद्यालय नहीं मिलेंगे? मिलेंगे, लेकिन वो लास्ट सिचुएशन के लिए ही ओपन है, जिसको आप हार्डली बोल सकते हैं कि नहीं मिलेंगे। जी हाँ, hardly hardly in the sense कि प्रेजेंट सिचुएशन के हिसाब से सबको सख्त निर्देश दिया गया है कि ग्रामीण क्षेत्र के विद्यालयों पर ही फोकस किया जाए, तो उस पर ही आपको फोकस तरीके से विद्यालय वहीं पर मिलेगा और उसी के अनुसार महिलाएँ और पीएच अपने आने जाने की सुविधा अनुसार शहर के नज़दीक या कह सकते हैं कि जहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन की सुविधा हो, आना जाना सुविधाजनक हो, उन उनको वरीयता के अनुसार अपना देंगे। क्या इंचार्ज भी बनाया जा सकता है? जी हाँ, अब यहाँ पर आपके विद्यालय का क्रम निर्धारण का आ जाता है क्रियाकलाप। पहले शून्य शिक्षक विद्यालय, फिर एकल शिक्षक विद्यालय, फिर जहाँ पर दो शिक्षक हों वहाँ से स्टार्ट होगा। शून्य शिक्षक विद्यालय इन द सेंस कि जहाँ पर कोई शिक्षक ना हो, बहुत ध्यान समझिएगा, कोई शिक्षक ना हो, शिक्षक, लेकिन उनके अलावा शिक्षा मित्र या अनुदेशक वहाँ पर हो सकते हैं, क्योंकि विद्यालय चल रहा है तो इन्हीं के आधार पर चल रहा है ना। तो शून्य शिक्षक इसलिए क्योंकि वहाँ पर कोई सहायक अध्यापक नहीं है। तो आप जब जाएंगे तो आपको इंचार्ज लेना पड़ेगा, प्रधान अध्यापक एज ए इंचार्ज सहायक अध्यापक आप रहेंगे वहाँ पर। फिर आप कर्ता धर्ताओं उस विद्यालय के होंगे, एमडीएम से लेकर सारी चीज़ें, चौदह रजिस्टर को मेंटेन करना, बीआरसी की मीटिंग अटेंड करना, बीएससी पर जाना, सारा ट्रैवलिंग का काम, विद्यालय का पूरा रख रखाव, कायाकल्प योजना के अंतर्गत जितनी भी निष्ठा प्रतिष्ठा जितनी भी चीज़ें चल रही हैं उन सभी चीज़ों पर आपको जिम्मेदारी दी जाएगी। हाँ, अब यहाँ पर प्रश्न आता है कि क्या मेरी सैलरी एग्जैक्टली उतनी रहेगी? जी नहीं, आपकी जो सैलरी है सहायक अध्यापक से दो चार हज़ार बढ़ाकर ही रहेगी, क्योंकि आपकी जिम्मेदारियाँ उस हिसाब से ज़्यादा हैं। ठीक है, तो ये हालांकि ये शून्य शिक्षक विद्यालय जो ग्रामीण प्रवेशी होंगे उन पर फोकस होकर बात की जा रही है। अधिकतर जगह नहीं है ऐसी सिचुएशन, लेकिन हार्डली सिचुएशन तो है कुछ जगह भी ऐसी भी, तो आपको उन सारी चीज़ों सिचुएशन से डील करनी पड़ेगी। अब मैं आप लोगों को एग्जैक्ट सिचुएशन बता देता हूँ जो आपकी पीडीएफ में मेंशन है विज्ञप्ति में। विद्यालय में कार्यभार ग्रहण करना किस आधार पर होगा? संबंधित अध्यापक अध्यापिकाओं को आवंटित विद्यालय पर दिनांक 4 फरवरी 2021 तक तक यानी कि जब आपको विद्यालय आवंटित हो जाएगा तब से 4 तारीख तक अपने तैनाती वाले विद्यालय में अपना योगदान देना अनिवार्य होगा। योगदान इन द सेंस कि आपको ज्वाइन कर लेना होगा। ज्वाइन करने का प्रोसेस मैंने आप लोगों को बताया है और डिटेल उस पर वीडियो बना दूंगा, मैं बड़ा वीडियो इस पर नहीं बनाना चाहता, लेकिन एक छोटे छोटे मोटे तौर पर आप समझ लीजिए। जैसे ही आपको यहाँ से आ, मिलेगा चॉइस वाला विद्यालय और फिर वो लिस्ट निकाल कर बी एस ए आपको दे देंगे, तो वहाँ से उठकर ठीक ठाक तरीके से आपको बी आर सी पहुँचना होगा। अपने पास कम से कम दो से तीन सेट अपने डॉक्यूमेंट के करा लीजिएगा, ठीक है। हाँ, बी एस ए के पास जाने से पहले, चॉइस फिलिंग से पहले आप, आपके पास नियुक्ति पत्र होना चाहिए, उसकी फ़ोटो स्टेट रख लीजिएगा अपने पास, और आपके पास अपना वैलिड आईडी प्रूफ होना चाहिए, ठीक है। वो लेकर जाएंगे, चॉइस फिलिंग होगी, चॉइस पर आपको विद्यालय जो मिल जाएगा वो उठाकर आप बीआरसी जाएंगे।
बीआरसी में आपको जो संबंधित बीईओ होंगे, खंड शिक्षा अधिकारी होंगे, उनके पास आप जाएंगे तो एक प्रोफार्मा मिलेगा सारी चीज़ें फिलअप करने के लिए। उन सारे प्रोफार्मा को आप फिलअप करेंगे, फिर जो बीईओ हैं संबंधित खंड शिक्षा अधिकारी, वो सारी चीज़ें आपको बताएंगे कि कैसे आपको कार्य करना है आगे, कैसे कार्य करना है इन द सेंस कि वो लिख कर सारी चीज़ें देंगे और संबंधित विद्यालय के प्रधानाध्यापक को ये संबोधित करेंगे कि इनकी ज्वाइनिंग आप करिए। यही अधिकारी सर्वे सर्वा होते हैं आपकी ज्वाइनिंग को लेकर। वहाँ पर आपके डॉक्यूमेंट सबमिट हो जाएंगे, फाइल सबमिट हो जाएगी, फिर वो चीज़ आख्या लेकर आप जाएंगे प्रधानाध्यापक के पास जो संबंधित विद्यालय में आपकी ज्वाइनिंग हुई है। उस विद्यालय पर आप जाएंगे, बीईओ के द्वारा जो निर्धारित आपको दिया गया प्रोफार्मा वो सबमिट करेंगे। प्रधानाध्यापक आपको वहाँ पर रजिस्टर्ड करेंगे और आपको एक आख्या वो भी लिख कर देंगे कि संबंधित विद्यालय में आपने इस समय आपका नाम वगैरह वगैरह प्रधानाध्यापक की मौजूदगी में, इस खंड शिक्षा अधिकारी की मौजूदगी में आपने वो ज्वाइन किया। वो बहुत इंपॉर्टेंट, जितनी भी रियल चीज़ें हैं, यानी कि आपकी नियुक्ति पत्र जो रियल है, आपका जो अध्याप विद्यालय आवंटन जो लेटर मिलेगा वो रियल, और जो आपको आख्या जो फिलअप करेंगे प्रधानाध्यापक आपका डिटेल, ये तीनों चीज़ बहुत संभाल के रखिएगा। जहाँ पर भी यूज़ करेंगे इन सभी चीज़ की फ़ोटो स्टेट आप यूज़ करेंगे, ठीक है। I hope आपको ये मैंने छोटे तरीके में लेकिन पूरी एक एक प्रोसेस समझा दी है किस प्रकार से सारे कार्य होंगे, ठीक है। बाकी ये किस प्रकार से होगा काउंसलिंग का जो कार्यक्रम है वो आपने अच्छे से I hope पढ़ लिया होगा। फिर भी आपके जो भी प्रश्न हो आप कमेंट कर लीजिएगा, मैं आपको जवाब देने की पूरी कोशिश करूँगा। मैंने आपसे वादा किया है कि जब तक आप विद्यालय नहीं पहुंच जाते तब तक आपकी मदद करूंगा। विद्यालय पहुंचने के बाद भी आपकी जो भी समस्याएं आएंगी उनके निराकरण के लिए लगातार तत्पर रहूँगा। बने रहिए Rai Educational के साथ। Best of luck, thank you so much.